Hello friends, exam plus academy में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है हिमानी और आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ जून माह के टॉप 100 करंट अफेयर क्वेश्चंस और जो आपको सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में हेल्प करेंगे। इस लेक्चर की पीडीएफ फाइल आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक और हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इंटरनेशनल ओलंपिक डे कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 23 जून। और इस पिक्चर में जो आपको 5 रिंग्स दिख रहे हैं ये 5 महाद्वीप को दर्शाता है: एशिया, यूरोप, अफ्रीका, अमेरिका और ओसेनिया। फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी ए और बी, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। फीफा महिला विश्व कप 2023 32 टीमों के साथ होने वाला पहला संस्करण है। स्विस बैंक में किस देश का सबसे अधिक धन जमा है? इसका सही आंसर है option C Britain. Britain first rank पे है जिसका सबसे अधिक धन जमा है स्विस बैंक में, और अमेरिका सेकंड, और जो थर्ड पे है वेस्ट इंडीज, और भारत का इसमें 77वां स्थान है। भारत का इसमें 77वां स्थान है। ई ब्लड सर्विसेज ऐप किसके द्वारा लॉन्च की गई है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी डॉक्टर हर्षवर्धन। अब वर्तमान में हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने e blood services app launch की है। इस ऐप में कोई भी 4 यूनिट तक ब्लड की मांग कर सकता है। 4 यूनिट तक ब्लड की मांग कर सकता है कोई भी इस वाली ऐप की सुविधा से। युक्ति 2.0 का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी रमेश पोखरियाल निशंक। वर्तमान में हमारे केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने युक्ति 2.0 का शुभारंभ किया। युक्ति का फुल फॉर्म है Young India combating Covid with knowledge, technology and innovation. Atmanirbhar Uttar Pradesh Rozgar Abhiyan का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश में आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार अभियान का शुभारंभ किया। यह प्रवासी मजदूरों को रोजगार मुहैया कराने में काफी मददगार साबित होगा। नेविगेटिंग the new normal अभियान का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी नीति आयोग। नीति आयोग के द्वारा नेविगेटिंग the new normal अभियान का शुभारंभ किया गया। नीति आयोग के अध्यक्ष हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली और इसके सीईओ हैं अमिताभ कांत।
गरीबों के लिए इंदिरा रसोई योजना की शुरुआत किस राज्य में की गई? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी राजस्थान। राजस्थान सरकार ने इस योजना का लक्ष्य ये सुनिश्चित करना रखा है कि राज्य में कोई भी भूखा न सोए और हर साल इस योजना पर 100 करोड़ रुपए खर्च होंगे। राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत और राज्यपाल हैं Kalraj Mishra. Cannes film market 2020 में वर्चुअल इंडिया पवेलियन का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी प्रकाश जावड़ेकर। वर्तमान में हमारे केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने इस साल पहली बार दो फिल्मों की स्क्रीनिंग की। जो एक पहली फिल्म है वह है माई घाट। पहली फिल्म है माई घाट, यह एक मराठी फिल्म है और जो सेकंड है वो है हेल्लारो, यह एक गुजराती फिल्म है हेल्लारो। पीएम केयर्स फंड ने मेड इन इंडिया वेंटिलेटर के लिए की आपूर्ति के लिए कितनी धनराशि आवंटित की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 2000 करोड़। 2000 करोड़ 50,000 वेंटिलेटर के लिए आवंटित किए हैं, जिसमें 30,000 ventilator BEL Bharat electronics limited के द्वारा बनाए जा रहे हैं। फ्रांस ने भारत के साथ कोविड-19 प्रतिक्रिया को बढ़ावा देने के लिए कितने मिलियन यूरो के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 200 मिलियन। फ्रांस का उद्देश्य कोविड-19 संकट के कारण कमजोर वर्ग की सहायता और केंद्र सरकार को मजबूत बनाना है। एमसीसी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी क्लेयर कोनोर। ये इंग्लैंड की पूर्व महिला कप्तान रह चुकी हैं। एमसीसी का फुल फॉर्म है Marylebone cricket club. Legend of Suheldev the king who saved India नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इसका सही आंसर है अमीश त्रिपाठी। एक टू खेलो एक टू पढ़ो योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी त्रिपुरा। त्रिपुरा सरकार ने एक विशेष शिक्षा पहल एक टू खेलो एक टू पढ़ो शुरू की है, जिसमें व्हाट्सएप और एसएमएस के जरिए छात्रों को पढ़ाया जाएगा। जर्मन बुक ट्रेड 2020 शांति पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी अमर्त्य सेन। अमर्त्य सेन को 1998 में HDI human development index ranking के लिए नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया।
युवा पे मोबाइल ऐप किस बैंक ने लॉन्च की है? इसका सही आंसर है option C, Yes Bank. Yes Bank ने युवा पे मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। किस बैंक ने KBL माइक्रोमित्र सुविधा लॉन्च की है? इसका सही आंसर है कर्नाटक बैंक। कर्नाटक बैंक ने KBL माइक्रोमित्र सुविधा लॉन्च करी है। निष्ठा विद्युत मित्र योजना का शुभारंभ किस राज्य में हुआ है? इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की मध्य विद्युत वितरण कंपनी MKVVCL ने महिला सशक्तिकरण के लिए निष्ठा विद्युत मित्र योजना का शुभारंभ किया है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस इंटरनेशनल योगा डे कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 21 जून। 21 जून को इंटरनेशनल योगा डे मनाया जाता है और इसका इस साल का थीम है कोविड-19 के कारण yoga for health, yoga at home. विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया जाता है? World refugee day. इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 20 जून। 20 जून को वर्ल्ड रिफ्यूजी डे मनाया जाता है और इसका थीम है 2020 का every action counts, every action counts, everyone can make a difference. गरीब कल्याण रोजगार अभियान कितने राज्य में शुरू किया गया है? गरीब कल्याण रोजगार अभियान, इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 6 राज्यों में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 20 जून को 6 राज्यों में गरीब कल्याण रोजगार अभियान शुरू किया है। इसका शुभारंभ बिहार के खगड़िया जिले के तेलिहार गांव से किया गया। 150 बिलियन डॉलर मार्केट वैल्यूएशन मार्क तक पहुंचने वाली इंडिया की पहली कंपनी कौन सी है? इसका सही आंसर है option C Reliance Industry Limited. Mukesh Ambani ने मार्केट कैपिटलाइजेशन के मामले में रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड को भारत की पहली 150 बिलियन डॉलर की कंपनी बना दिया है। किस बैंक ने कोविड-19 को कवर करने के लिए हेल्थ पॉलिसी लॉन्च की है? इसका सही आंसर है कर्नाटक बैंक। कर्नाटक बैंक ने Universal Sompo General Insurance Company Limited के साथ मिलकर कोविड-19 को कवर करने के लिए हेल्थ पॉलिसी लॉन्च की है। हाल ही में किस देश ने अपना नया नक्शा पास किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी नेपाल। नेपाल ने एक कंट्रोवर्शियल मैप पास किया है जिसमें भारत का एरिया वो क्लेम कर रहा है, जिसमें लिपुलेख, लिम्पियाधुरा और कालापानी है। कोविड-19 के परीक्षण के लिए भारत की पहली मोबाइल लैब किसके द्वारा लॉन्च की गई? इसका सही आंसर है option C doctor Harshvardhan. Doctor Harshvardhan ने यह आई लैब लॉन्च की है।
जो कोविड-19 और गैर कोविड दोनों परीक्षणों को करने में सक्षम रहेगी। शारजाह ऑनलाइन अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप के विजेता कौन है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी सखरियार मामेदिरोव। सखरियार मामेदिरोव यह अजरबैजान देश से हैं। इसमें भारत के ग्रैंड मास्टर पेताल हरिकृष्ण दूसरे स्थान पर रहे। अपनी लोन प्रक्रिया को पूरी तरह से डिजिटल करने का फैसला किस बैंक ने किया है? इसका सही आंसर है option C Bank of Baroda. Bharat के तीसरे सबसे बड़े बैंक बैंक ऑफ बड़ौदा ने अपनी लोन प्रक्रिया को पूरी तरह से डिजिटल करने का फैसला किया है और अभी हाल ही में विजया बैंक और देना बैंक बैंक ऑफ बड़ौदा में मर्ज हुए हैं। 75वीं संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष पद के लिए किसे चुना गया है? इसका सही आंसर है option D Volkan Bozkir. Volkan Bozkir ये टर्की के राजनयिक हैं। यूनाइटेड नेशन का 75वां सत्र सितंबर 2020 से शुरू होगा। एयर वेंटी ऐप कहाँ लॉन्च की गई है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी मुंबई। यह आईसीयू बेड और वेंटिलेटर के बारे में जानकारी मुहैया कराने के लिए air venti app mobile app launch की गई है। ब्रिटिश पेट्रोलियम द्वारा ग्लोबल बिजनेस सर्विस सेंटर कहाँ खोला जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी पुणे। कोयम्बटूर शहर का नया नाम क्या है? इसका सही आंसर है कोयम्बटूर। तमिलनाडु सरकार ने 1018 स्थानों के नाम बदलकर तमिल उच्चारण वाले नाम रखे हैं, जैसे वेल्लोर, वेल्लूरू। मनरेगा के तहत सबसे ज्यादा श्रमिकों को रोजगार देने वाला राज्य कौन बना? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। 15 जून को उत्तर प्रदेश सरकार ने मनरेगा के तहत 57 लाख से अधिक श्रमिकों को रोजगार मुहैया कराया। ये देश में मनरेगा के तहत कुल 18% रोजगार का है, कुल 18% रोजगार है। कोविड-19 लोक शिकायतों पर फीडबैक कॉल सेंटर किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय। वर्तमान में हमारे कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह।
जर्मी बैंड डिवाइस किसके द्वारा लॉन्च की गई है? जर्मी बैंड डिवाइस हमारे वर्तमान में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री जी किशन रेड्डी के द्वारा लॉन्च की गई है। इस डिवाइस में 99.9% ग्राउंड और एयर के रोगाणुओं को मारने की क्षमता है। कर्मभूमि नौकरी पोर्टल किस राज्य में लॉन्च किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी वेस्ट बंगाल। पश्चिम बंगाल सरकार ने कोविड-19 महामारी के बीच राज्य में वापस लौटने वाले IT professionals के लिए कर्मभूमि नौकरी पोर्टल लॉन्च किया है। karmbhoomi.nltr.org के जरिए वे IT company से जुड़ सकेंगे। मोनाको फाउंडेशन अवार्ड किसके द्वारा जीता गया है? इसका सही आंसर है Deccan development society. Deccan development society के द्वारा मोनाको फाउंडेशन अवार्ड जीता गया है। सिडबी के नए निदेशक कौन बने हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी देवेंद्र कुमार सिंह सिडबी के नए निदेशक बने हैं। Asian infrastructure investment bank AIIB ने भारत में कोविड-19 प्रतिक्रिया के लिए कितने मिलियन डॉलर लोन को मंजूरी दी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 750 मिलियन। भारतीय सैन्य दल द्वितीय विश्व युद्ध की कौन सी विजय दिवस परेड में हिस्सा लेंगे? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 75वीं द्वितीय विश्व युद्ध की परेड में भारतीय सैन्य दल हिस्सा लेंगे। विश्व रक्तदाता दिवस वर्ल्ड ब्लड डोनर डे कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 14 जून। और इसका 2020 का थीम है safe blood saves lives. Fitch rating के अनुसार अगले वित्त वर्ष में भारत की जीडीपी किस दर से वृद्धि करेगी? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 9.5%। अभी करंट में जो जीडीपी है वह है 5% 2020-21 के लिए और 21-22 में 9.5% हो जाएगी। किस देश ने परमाणु उल्लंघनों को लेकर ईरान पर प्रतिबंध लगाने की मांग की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी इजराइल। मार्च महीने में जीएसटी संग्रह कितना हुआ? इसका सही आंसर है 97,597 करोड़। यह पहली बार 1 लाख करोड़ से कम हुआ है। G20 समूह के सदस्य देशों ने कोविड-19 महामारी से लड़ने के लिए कितनी सहायता राशि देने की प्रतिबद्धता जताई है? इसका सही आंसर है 21 बिलियन अमेरिकी डॉलर।
विश्व महासागरीय दिवस कब मनाया जाता है? World ocean day. World ocean day मनाया जाता है 8 जून को। हर साल 8 जून को विश्व महासागरीय दिवस वर्ल्ड ओशन डे मनाया जाता है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने कॉलेज में 100% मुफ्त प्रवेश की घोषणा की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए आसाम। आसाम सरकार ने कॉलेज में 100% मुफ्त प्रवेश की घोषणा की है। 9 जून 2020 से किस देश ने कोरोना वायरस फ्री होने का ऐलान किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड ने 9 जून 2020 से कोरोना वायरस फ्री होने का ऐलान किया है। लेकिन जो पहला देश है कोरोना वायरस फ्री होने वाला वह है स्लोवानिया। नाबार्ड ने कौन से ग्रामीण बैंक को 270 करोड़ रुपए की विशेष चलनिधि सुविधा देने की घोषणा की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी आसाम ग्रामीण बैंक। हाल ही में उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी किसे घोषित किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए गैरसैंण। गैरसैंण को उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित किया गया है। वर्तमान में उत्तराखंड की राजधानी है देहरादून। हाल ही में एथलेटिक्स इंटीग्रेटेड यूनिट AIU ने किस एथलीट पर 4 साल के लिए प्रतिबंध लगा दिया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए गोमती मारीमुथु। गोमती मारीमुथु इन्होंने एशियन एथलीट चैंपियनशिप 2019 में 800 मीटर की रेस में ये गोल्ड मेडलिस्ट रही हैं। गोमती मारीमुथु। IIFL ने किस भारतीय क्रिकेटर को अपना पहला ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए रोहित शर्मा। IIFL का फुल फॉर्म है इंडियन इन्फोलाइन लिमिटेड। हाल ही में विश्व बैंक ने 1950 करोड़ रुपए का लोन किस राज्य सरकार को प्रदान किया है? इसका सही आंसर है option D Paschim Bengal. World Bank का हेडक्वार्टर है Washington DC। FIFA football ranking में पहले स्थान पर कौन है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी बेल्जियम। बेल्जियम जो है वो पहले स्थान पे है। सेकेंड नंबर पे है फ्रांस और थर्ड पे है ब्राजील। QS world university ranking के अनुसार दुनिया की 500 यूनिवर्सिटी में पहले स्थान पर कौन सी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए MIT। MIT जो पहले स्थान पे है। इंडिया से इसमें 6 यूनिवर्सिटी शामिल है, जिसमें IIT Bombay 172 ranking पे है। IIT Bombay 172 ranking पे है।
लोनार झील के पानी का रंग रातों रात बदलकर गुलाबी हो गया। यह झील किस राज्य में स्थित है? इसका सही आंसर है महाराष्ट्र। यह झील महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। किस राज्य सरकार ने कक्षा 5 तक के छात्रों के लिए ऑनलाइन कक्षाओं पर प्रतिबंध लगाया है? इसका सही आंसर है कर्नाटक। कर्नाटक राज्य सरकार ने कक्षा 5 तक के छात्रों के लिए ऑनलाइन कक्षाओं पर प्रतिबंध लगा दिया है। विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 12 जून। 12 जून को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस मनाया जाता है। किस राज्य ने रोजगार सेतु पोर्टल का उद्घाटन किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सरकार ने रोजगार सेतु पोर्टल का उद्घाटन किया है। हाल ही में स्कूल फ्रॉम होम ऐप किस कंपनी ने लॉन्च किया है? इसका सही आंसर है अमेजन। अमेजन ने घर में बैठकर पढ़ाई करने वाले बच्चों के लिए स्टडी रिलेटेड आइटम्स उपलब्ध कराने के लिए school from home app launch किया है। मिर्जापुर वेब सीरीज के एक्टर पंकज त्रिपाठी को किस राज्य ने खादी ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बिहार। बिहार राज्य ने पंकज त्रिपाठी को अपने खादी ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। साइबर स्पेस प्रतियोगिता 2020 का आयोजन किस संस्था द्वारा किया जाएगा? इसका सही आंसर है option C ISRO. Indian Space Research Organisation के द्वारा साइबर स्पेस प्रतियोगिता 2020 का आयोजन किया जाएगा। विश्व खाद्य पुरस्कार 2020 किसे दिया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी रतनलाल। रतनलाल ये भारतीय अमेरिकी सॉइल साइंटिस्ट हैं। इनको विश्व खाद्य पुरस्कार 2020 से नवाजा गया है। रोबोट कैप्टन अर्जुन किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी मध्य रेलवे। मध्य रेलवे के द्वारा रोबोट कैप्टन अर्जुन लॉन्च किया गया है। My life my yoga प्रतियोगिता का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने मन की बात कार्यक्रम में my life my yoga प्रतियोगिता को लॉन्च किया। इससे दुनिया भर से लोग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए इसमें भाग ले सकते हैं, जैसे FB, Twitter, Instagram etcetera. Global day of parents कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 1 जून को ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र के द्वारा सभी माता पिता को सम्मानित करने के लिए हर साल यह 1 जून को मनाया जाता है।
Responsible AI for youth programme किसके द्वारा लॉन्च किया गया? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी रविशंकर प्रसाद। वर्तमान में हमारे केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स एंड सूचना प्रौद्योगिकी, संचार और कानून एवं न्याय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने responsible AI for youth programme को लॉन्च किया। इस प्रोग्राम से का मेन जो एम है वो है युवाओं को सशक्त बनाना। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी रविशंकर प्रसाद। रविशंकर प्रसाद के द्वारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पोर्टल लॉन्च किया गया है। भारत सरकार ने 445 करोड़ रुपए के जल जीवन मिशन को मंजूरी किस राज्य में दी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ राज्य को 445 करोड़ रुपए के जल जीवन मिशन को मंजूरी दी है। कैरेट इंडिया की सीईओ कौन बनी है? वो बनी है अनीता कोटवानी। अनीता कोटवानी कैरेट इंडिया की सीईओ बनी है। कैरेट इंडिया डैन के स्वामित्व वाली मीडिया कंपनी है। वर्ल्ड मिल्क डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड मिल्क डे, इसका सही आंसर है option A 1 June. World milk day 1 June को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन द्वारा दूध के महत्व और डेयरी क्षेत्र को प्रोत्साहित करने के लिए वर्ल्ड मिल्क डे मनाया जाता है। सी-टैप किस संस्था के द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी WHO। WHO के द्वारा यह सी-टैप लॉन्च किया गया है। यह एक लाइफ सेविंग टेक्निक है। सी-टैप का फुल फॉर्म है COVID-19 technology access pool. Forbes 2020 की सूची में दुनिया में सबसे ज्यादा भुगतान पाने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? इसका सही आंसर है option A Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo जो है वह पहले नंबर पे है इस सूची में। जो सेकंड नंबर पे है वो है लियोनेल मेसी और थर्ड पे है नेमार। भारत से इसमें विराट कोहली का नाम शामिल है और विराट कोहली ने इसमें 66वां स्थान पाया है। विराट कोहली 66वें स्थान पे हैं। चैंपियंस प्लेटफॉर्म किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका सही आंसर है नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एमएसएमई को सशक्त बनाने के लिए चैंपियंस प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। चैंपियंस का फुल फॉर्म है creation and harmonious application of modern process and increasing the out and national strength.
खेलो इंडिया ई पाठशाला कार्यक्रम का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी किरण रिजिजू। केंद्रीय युवा कार्य और खेल मंत्री किरण रिजिजू ने खेलो इंडिया ई पाठशाला कार्यक्रम का उद्घाटन किया है। तेलंगाना राज्य स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 2 जून को। 2 जून 2014 को तेलंगाना को अलग राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ, 2 जून 2014 को। ओलंपिक चैंपियन बॉबी मोरो का निधन हो गया, वे किस खेल से थे? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए धावक। वह एक धावक थे। उन्होंने 1956 के ओलंपिक में 3 एथलीट्स स्वर्ण पदक जीते थे। अल्ट्रा स्वच्छ डिसइंफेक्शन यूनिट किस संस्था ने विकसित की है? इसका सही आंसर है डीआरडीओ। डीआरडीओ ने अल्ट्रा स्वच्छ डिसइंफेक्शन यूनिट विकसित की है। फिनलैंड में भारत के नए राजदूत कौन होंगे? इसका सही आंसर है option C Ravish Kumar. Ravish Kumar Finland में भारत के नए राजदूत होंगे। सीबी जॉर्ज जो है वो कुवैत में भारत के नए राजदूत होंगे और गायत्री कुमार ब्रिटेन में भारत की नए राजदूत होंगी और सुशील कुमार पापुआ न्यू गिनी में भारत के नए राजदूत होंगे। पीएम स्वनिधि योजना का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा पीएम स्वनिधि योजना का शुभारंभ किया गया है। वर्तमान में हमारे आवास और शहरी मामलों के मंत्री हैं हरदीप सिंह पुरी। सीआईआई के नए अध्यक्ष कौन निर्वाचित हुए हैं? इसका सही आंसर है option C Uday Kotak. Kotak Mahindra bank के एमडी और सीईओ उदय कोटक सीआईआई के नए अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं। सीआईआई का फुल फॉर्म है confederation of Indian industry. Bharat सरकार ने कितने करोड़ डेयरी किसानों के लिए किसान क्रेडिट कार्ड अभियान शुरू किया है? इसका सही आंसर है 1.5 करोड़। 1 जून से 31 जुलाई 2020 तक 1.5 करोड़ किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड प्रदान किया जाएगा।
One year of Modi 2.0 e booklet का विमोचन किसके द्वारा किया गया है? इसका सही आंसर है सूचना और प्रसारण मंत्रालय। सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा one year of Modi 2.0 towards a self reliant India नामक ई बुकलेट का विमोचन किया गया है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 5 जून। और 2020 का इसका थीम है बायोडायवर्सिटी यानी जैव विविधता। एशिया रीजन के लिए कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज किसने जीता है? इसका सही आंसर है option B Kritika Pandey. Mobile पर चालू खाता खोलने की सुविधा किस बैंक ने शुरू की है? इसका सही आंसर है option A IndusInd bank. IndusInd bank के सीईओ और एमडी हैं सुमन कथपालिया। स्पंदन अभियान किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? इसका सही आंसर है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ पुलिस ने डिप्रेशन से ग्रस्त कर्मियों के लिए स्पंदन अभियान शुरू किया है। मेरा वतन मोबाइल ऐप किस राज्य ने लॉन्च की है? इसका सही आंसर है option D Jammu and Kashmir. Jammu Kashmir के उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू ने सरकारी कर्मचारियों के लिए सैलरी ट्रैकर मोबाइल ऐप मेरा वतन संस्करण 1 लॉन्च की है। गरीबी रेखा के नीचे रहने वालों के लिए फ्री इंटरनेट प्रदान करने वाला राज्य कौन सा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी केरल। इंटरनेट सभी नागरिकों का एक मौलिक अधिकार की घोषणा करने वाला पहला राज्य केरल बन गया है। यह पिछले साल ही बन चुका था 2019 में। Safe online learning in the times of COVID-19 नामक इंफॉर्मेशन बुकलेट किसके द्वारा लॉन्च की गई है? इसका सही आंसर है रमेश पोखरियाल निशंक। यह हमारे वर्तमान में मानव संसाधन विकास मंत्री हैं। महिला एशियन कप 2022 किस देश में आयोजित किया जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी भारत। यह 1979 में पहली बार भारत में इस टूर्नामेंट का आयोजन किया गया था। यह दूसरी बार 2022 में आयोजित किया जाएगा। समर ट्रीट्स अभियान किस बैंक के द्वारा शुरू किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी HDFC bank. संकल्प पर्व कौन से मंत्रालय के द्वारा मनाया जा रहा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी संस्कृति मंत्रालय। संकल्प पर्व संस्कृति मंत्रालय के द्वारा मनाया जा रहा है।
FATF ने पाकिस्तान को कौन सी सूची में बनाए रखने का फैसला किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी ग्रे सूची। FATF financial action task force ने पाकिस्तान को आतंकवादी वित्त पोषण के लिए मुकदमा चलाने और दंडित करने में विफल होने के लिए ग्रे सूची में रखने की घोषणा की है। भारत ने चीन के कितने ऐप को बैन किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 59। भारत ने चीन के 59 ऐप को बैन किया है। लाजर चकवेरा कहाँ के राष्ट्रपति चुने गए हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी मलावी। यह मलावी के राष्ट्रपति चुने गए हैं। मलावी का कैपिटल है लिंगोंगवे और करेंसी है मलावियन क्वाचा। किल कोरोना अभियान किस राज्य ने शुरू किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सरकार ने राज्य में कोविड-19 को नियंत्रित करने के लिए 1 जुलाई 2020 से किल कोरोना अभियान शुरू किया है। प्रोजेक्ट प्लेटिना का शुभारंभ किस राज्य ने किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में कोविड-19 के मरीजों के लिए plasma therapy testing project Platina का शुभारंभ किया गया। किस राज्य ने पहला लाइकेन पार्क विकसित किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए उत्तराखंड। उत्तराखंड के वन विभाग ने पिथौरागढ़ जिले में भारत का पहला लाइकेन पार्क विकसित किया है। अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 30 जून। अंतर संसदीय संघ का हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में और इसकी स्थापना हुई थी 1889 में। पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव कौन बनी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी विनी महाजन। विनी महाजन पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है। वह 1987 बैच की IAS officer रही हैं। आप मुझसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ सकते हैं, Instagram, Facebook, Telegram, Twitter. WhatsApp का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thanks for watching. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में।